नमस्कार दोस्तों, इनकी वर्तमान आयु 24 इयर्स है और ये भारतीय व्यक्ति है, पर विदेश में पढ़ाई के लिए गए हुए थे। पहले एक देश में गए पाँच साल और अब दूसरी डेवलप कंट्री में गए और कंप्यूटर की मास्टर डिग्री के लिए ये पढ़ाई कर रहे हैं। इन्होंने कंप्यूटर में नॉर्मल डिग्री पा ली है। पाँच साल ये यूरोप में थे, पर अब दूसरे देश में ये पढ़ाई के लिए गए हुए हैं और वो भी काफ़ी डेवलप कंट्री है। पापा पर कर्ज है, उतार कर उनका अच्छी लग्जरियस लाइफ दे पाऊंगा, उतार कर उनको अच्छी लग्जरियस लाइफ दे पाऊंगा, हंड्रेड परसेंट दे पाओगे, कोई प्रॉब्लम आपके हाथ में मेजर प्रॉब्लम है नहीं। इतनी प्रॉब्लम के बावजूद इनको कभी फाइनेंशियल तकलीफ आई नहीं, यानी पैसे के लिए इनका काम कभी अटका नहीं। चौदह साल तक हम करोड़पति थे, उसके बाद वापस इनका पैसा कम हुआ डैडी का। फिर बीस साल तक मैं उस कर्जे को डैडी ने उतारा और उसके बाद 20 साल के बाद वापस इनके जीवन में इनके डैडी ज़्यादा कर्जदार हो गए, ऐसा इनका कहना है। और एक प्रश्न है इनका शादी, शादी आपकी 29 में होने वाली है, वो मैं क्लियर कट आपको रेखाओं के द्वारा बताऊंगा। और जो जो मुझे दिखेगा, आप अच्छा पैसा कमाओगे, बहुत जगह से पैसा आएगा, पर कहीं ना कहीं आपको कोई ना कोई लाइन से नुकसान भी जाते रहेगा, पर आपके पास इतनी ज़्यादा जगह से पैसा आता रहेगा कि आपको उतना महसूस भी नहीं होगा। और जो जो मेरे ज्ञान के अनुसार जो जो चीज़ें दिख रही है वो सारी बताने की कोशिश कर रहा हूँ और बहुत अच्छी लाइफ दे पाओगे आप अपने पापा को, उसमें कोई दो राय नहीं। और वो जो कर्ज है और जिस तरह का आपका हाथ है वो हिसाब से आप उत्तम डेवलपमेंट करने वाले हो। हाँ, ये नहीं कहता कि बिलियनर बनने वाले हो, पर अच्छी खासी प्रोग्रेस आपके जीवन में रहेगी। यहाँ पर जब धनुषाकार साइन बनती है तो व्यक्ति समझदार होता है और जीवन में जो अपॉर्चुनिटी आती है उसे ग्रैब करके आगे बढ़ता है। ये पाम रेक्टेंगल शेप है, तो ऐसे लोग सेल्स और मार्केटिंग में एक्सपर्ट होते हैं, यानी अगर प्रोडक्ट को सेल करना हो तो बहुत अच्छी तरह कर पाते हैं, प्लस बैठे बैठे बोलकर कार्य करने के ये इनको पसंद आता है। अंगूठा बैंड हो रहा है तो व्यक्ति में मित्रता का भाव रहता है, अच्छे खासे दोस्त होते हैं इनके और अच्छा खासा समय उन दोस्तों के बीच में जाता है। फर्स्ट फैलेंज नुकीला है तो कार्य के प्रति अच्छी खासी जिद होगी, और सेकंड फैलेंज व्यवस्थित है, जहाँ लॉजिक की ज़रूरत है वहाँ लॉजिक यूज़ किया, जहाँ ज़रूरत नहीं वहाँ चुप रहे। और थोड़ा सा मांसल कम है तो हल्का सा कॉम्प्रोमाइजिंग नेचर भी होगा, हल्का सा, बहुत ज़्यादा तो नहीं। उंगलियां लंबी है तो एनालिटिक पर्सनालिटी होंगे, और आप जिस फील्ड में हो उसमें उस तरह की पर्सनालिटी होनी एक स्वाभाविक सी बात है। फैलेंज भी बड़े हैं तो ये भी उस तरफ इशारा कर रहे हैं। और ये उंगली बैंड हो रही है तो व्यक्ति में धार्मिक भावना होती है, और जब सूर्य की उंगली बड़ी होती है आ, तो व्यक्ति कहीं ना कहीं हिम्मती स्वभाव का होता है। जेब में पचास हज़ार और पचास लाख की रिस्क लेनी हो तो ऐसे लोग ले सकते हैं। छोटी उंगली भी बड़ी है और जिस व्यक्ति की अंगूठा और ये छोटी उंगली हो उनको बेसिक सफलता बहुत आसानी से प्राप्त होती है। सेकंड, जब ये उंगली फर्स्ट फैलेंज तक पहुंचती है तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट, अकाउंट्स, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति एक्सपर्ट होता है। अब इनकी जो धन रेखा की चमक है वो भी देखने लायक है, उस पर भी मैं आऊँगा। हंड्रेड परसेंट ये अच्छा ग्रोथ करेंगे अपने जीवन में, उसमें कोई दो राय नहीं। जिस व्यक्ति के हाथ में इतनी बड़ी लाइनें हो और इतनी सारी हो तो ये लोग सेवाभावी भी होते, दिखने में सुंदर भी होते, वाणी भी इनकी बहुत मीठी होती है। और ये साइंस के स्टूडेंट है तो बोलने की ज़रूरत नहीं कि व्यक्ति को साइंस का नॉलेज, पर ये व्यक्ति दुखी भी हो और कोई दुखी व्यक्ति इनके पास आ गया तो बातों में ऐसा हील कर देंगे कि सामने वाला खुश होकर जाएगा, हील होकर चला जाएगा। तो ये खासियत रहेगी और ये लाइनें हंड्रेड परसेंट आपको काफ़ी अच्छी समृद्धि देने वाली है। ये लाइनें काफ़ी बड़ी बड़ी लाइन है, तो बहुत ज़्यादा बिजनेस माइंडेड आप होंगे। मुझे तो ऐसा लगता है आप पापा से भी बहुत ज़्यादा बिजनेस माइंडेड बनोगे आप। और आपको जो पत्नी भी मिलेगी थोड़ी सी डोमिनेटेड माइंड की होगी, पर कोई बहुत ज़्यादा पढ़ी लिखी या बहुत उच्च घराने की पत्नी मिलेगी आपको, पर थोड़ी सी डोमिनेटेड जरूर रहेगी। डोमिनेटिंग, ये इंग्लिश में अगर मुझसे कहीं गलती हो जाए तो मुझे क्षमा करना, मेरी पढ़ाई हिंदी मीडियम में हुई है। यहाँ पर लूप ऑफ ह्यूमर भी बना हुआ है। ऐसे लोग मित्रों के बीच में, यानी अगर हास्य उत्पन्न करने वाले लोग होते हैं, ये कहीं बाहर भी जाए इनके मित्र, तो ये अगर साथ में नहीं होंगे तो वो कैंसिल भी कर देते ट्रिप को, घूमने की ट्रिप को, क्योंकि इनकी कंपनी उनको बहुत पसंद आती है। ऐसे लोग बहुत अच्छा हंसाते, तो ये और खुश मिजाज लोग भी होते, तो ये भी खासियत है। यहाँ पर स्क्वायर साइन भी बन रही है। ये व्यक्ति को जो इन्होंने कहा कि मेरा कभी काम अटका नहीं, कितनी भी तकलीफ आई, तो ये स्क्वायर ये काम करवाता है, ये हर जगह रक्षा का काम करता है।
तो ये भी एडवांटेज है और हाथ का कलर भी काफ़ी सुंदर है इनका। यहाँ पर आपको आपके कार्य में यश भी प्राप्त होगा आपको। ये पीछे की तरफ 100% जॉइंट होती होगी, ये आपको दिखेगी आप जब ध्यान से देखोगे। ये यश वाली साइन है। आप कहीं गली कूचे में भी अपनी ऑफिस लेकर बैठोगे तो लोग आपको पूछ पूछ कर आएंगे, इतनी अच्छी ये यश दिलाती है व्यक्ति को। यहाँ पर बड़े बड़े स्क्वायर बने और जनरली ये जो भी कंप्यूटर में काम करने वाले होते हैं उनके हाथों में इस तरह के स्क्वायर होते हैं और ये भी मल्टी मिलियनेयर बनाते हैं। और ये स्क्वायर व्यक्ति को फैला हुआ कामकाज, व्यक्ति एक जगह पर बैठता है और इंटरनेशनल लेवल पर काम करता है। ये ज़्यादातर कंप्यूटर में जो बड़े स्थान पर पहुंचते हैं उनके हाथों में ये स्क्वायर होता ही है। इंडिया में भी, और आपका सेटलमेंट विदेश में ही लिखा हुआ है। अब वो देश पता नहीं चलता कौन सा देश है, पर आप जीवन भर विदेश रहोगे, इस तरह की लाइन है आपके हाथ में, तो वो आप चिंता छोड़ दीजिए आप। सेकंड, ये मल्टी सिटी का काम कराएगी, यानी आप एक जगह बैठोगे तो 20-20 देशों में, 30-30 देशों में आपका कामकाज होगा। चाहे जॉब करो या खुद का भी काम करो, पर आपका हाथ खुद के काम का ज़्यादा दिख रहा है। यहाँ पर देखें, और ऐसे पढ़े लिखे लोग जॉब भी खुद के काम के जैसा ही पेमेंट मिलता है, इसमें कोई चिंता वाली बात नहीं होती। इस तरह का ट्रायंगल जब होता है सूर्य पर्वत पर, ये आम लोगों से ज़्यादा संपन्नता देता है और मन की सारी मुरादें पूरी करता है। एक साइन और है आपके हाथ में, ये शुक्र वलय, और एक नहीं कम से कम तीन शुक्र वलय है, या साढ़े तीन कह सकते हैं। ये जब शुक्र वलय होते हैं तो व्यक्ति जन्म लेते ही परिवार संपन्न बनता है, और ये आपका परिवार संपन्न भी बना। हाँ, आपके डैडी जो कर्ज वा-, वाले हुए तो वो उनके हाथ में बहुत अच्छी तरह से दिखेगा, जो आपके हाथ में नहीं दिख रहा है। पर आपका हाथ काफ़ी अच्छा है, काफ़ी प्रोग्रेस करोगे। और ये व्यक्ति जहाँ आम इंसान एक हज़ार कमाता है और आपके जैसे तो करोड़ों कमाएंगे, आपका जिस तरह का हाथ है, तो कहीं चिंता वाली बात नहीं है। मल्टीपल प्रॉपर्टी साइन भी क्लियर कट बनी हुई है, तो एक से अधिक प्रॉपर्टी भी खरीदोगे। और यहाँ पर कहीं ना कहीं स्टार होगा ही, जो मुझे इस फोटोग्राफ में शो नहीं हो रहा है, पर कहीं ना कहीं स्टार होगा और ये शुक्र वलय को टच करता होगा, तो ये अति संपन्नता का निशानी है। यानी फिश साइन के बाद की साइन मानते हैं इसको। हंड्रेड परसेंट कहीं ना कहीं स्टार होगा ही। एक स्टार यहाँ पर जरूर है और ये भी एक तरह का शुक्र वलय को टच ही कर रहा है। तो आपको पैसे के मामले में आपको कोई चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, आप अच्छा खासा पैसा कमाओगे और यश भी दिलाता है।
थोड़ा सा पार्ट यहाँ से उभार है। इस तरह का पार्ट जब उभार रहता है तो हल्का सा सुबह उठने में आनंद नहीं आता होगा, पर उसके बाद पूरा दिन एक्टिव रहते होंगे। यहाँ पर देखें तो ये स्क्वायर साइन है, ये व्यक्ति को पुश्तैनी ज़मीन जायदाद, यानी आपके डैडी हंड्रेड परसेंट पैसा कमाएँगे, क्योंकि ये स्क्वायर ही शो कर रहे पुश्तैनी ज़मीन जायदाद का लाभ। और कम से कम तीन से चार स्क्वायर है। और आपके पास अपने गांव में ज़मीन भी है, ये आपने मेंशन भी किया है, और और भी ज़मीनें खरीदेंगे क्योंकि ये इस तरह का स्क्वायर है। एक नहीं बहुत सारे स्क्वायर है आपके हाथ में, और बहुत सारी रेखाएं जा रही है, सूर्य पर्वत की ओर भी जा रही है, सीधी भी जा रही है, जुपिटर की ओर भी जा रही है। तो बुढ़ापे में भी आपके पास भरपूर कई जगह से पैसा आएगा। और एक ये जुपिटर की ओर जाने वाली लाइन है, व्यक्ति को सरकारी लाभ, पॉलिटिकल लाभ, ससुराल पैसे वाला या शादी के बाद ससुराल पैसे वाला होता है। चौथी चीज, व्यक्ति जो भी कार्य करता है, अगर खुद का भी करेगा तो बड़े पैमाने पर करेगा, और जॉब भी करेगा तो मैनेजर या उससे ऊपर के पद तक पहुंचता है व्यक्ति। तो ये भी एक एडवांटेज आपके हाथ में है। जुपिटर माउंट थोड़ा सा यहाँ पर हल्का सा उभार है, मैं इसका उपाय दे दूंगा। ये जब उभार होता है तो व्यक्ति के जीवन में पारिवारिक और सांसारिक समस्याएं रहती है। ये पर बहुत ज़्यादा उभार नहीं है, हल्का सा उभार है, तो थोड़ा सा तू तू मैं मैं आपके जीवन में चलता रहेगा, पर इसका भी मैं उपाय दे दूंगा। सेकेंड चीज़ देखें तो बहुत सारे स्क्वायर है, इस तरह के स्क्वायर वाले बत्तीस साल के पहले कोई ना कोई प्रॉपर्टी खरीदते, छत्तीस साल में अथॉरिटी पोजीशन पर आते। बोलने के कार्य में व्यक्ति बहुत एक्सपर्ट होता है, इस तरह का स्क्वायर वाला व्यक्ति। ये सारे लाभ आपको प्राप्त होंगे। एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, चार लाइन, यानी कई जगह से आपके पास जीवन में अलग-अलग समय पर पैसा आता रहेगा। ये जब ज़्यादा लाइनें होती है तो मल्टीपल इनकम क्रिएट करवाती है। <coughs> सेकंड, व्यक्ति धार्मिक बनता है। थर्ड, पामिस्ट्री एस्ट्रोलॉजी में इनका इंटरेस्ट जाता है, इस तरह के मिस्ट्री साइंस में। और सेवाभावी भी होते हैं, और सेवाभावी तो आप यहाँ पर भी शो हो रहा है, यानी आप कोई ना कोई भविष्य में एनजीओ ज्वाइन करोगे, ये गारंटी है। सेवा का भी कार्य करोगे आप। ये एक माइनस पॉइंट है आपके हाथ में, जो आपके मंगल पर इतनी सारी रेखा है। ये जब ज़्यादा रेखाएं रहती है तो व्यक्ति चिंतित स्वभाव का बनता है, और इसमें अगर थोड़ा सा भी इजाफा हो गया तो व्यक्ति डिप्रेशन का भी शिकार बनता है। और इसका बेस्ट इलाज है मेडिटेशन। और आप विदेश में रह रहे हो तो भोलेनाथ का मंदिर तो मिलेगा नहीं, पर जब भी अगर इंडिया में आओ छुट्टियों में या कभी भी, तो भोलेनाथ के मंदिर पर जल चढ़ाने जरूर जाना।
और मेडिटेशन चालू कर दीजिए, ये दो चार महीनों में आपको लाइट होते हुए दिखेगी रेखाएं। ये ज़्यादा बढ़ गई तो कभी डिप्रेशन के भी शिकार बनोगे आप। ये एक माइनस पॉइंट आपके हाथ में है। बाकी अंदरूनी मंगल व्यवस्थित है, कोई प्रॉब्लम नहीं, शारीरिक ऊर्जा अच्छी खासी रहेगी। बाहरी मंगल बहुत ज़्यादा अच्छा है। जब इस तरह का बाहरी मंगल हो तो व्यक्ति हंड्रेड परसेंट हिम्मती होता है। संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है और जब किसी से मिलता है तो एनर्जी के साथ मिलता है। अब आपका जो मेन प्रश्न था कि विदेश सेटलमेंट, आपकी पूरी लाइन ही चंद्र पर्वत पर जा रही है और आपकी फेट लाइनें भी पूरी सूर्य पर्वत की ओर जा रही है, तो आप विदेश में ही रहोगे। अब वो देश पता नहीं चलता कि कौन से देश में सेटलमेंट होगा, जहां पढ़ाई की वहां होगा या आप अभी मास्टर डिग्री ले रहे हो उस देश में होगा, वो पता नहीं चलता, पर आपका जीवन विदेश में ही जाने वाला है। पहली चीज, अगर इंडिया में भी आ गए तो वापस जाने को मौका मिल जाएगा आपको, ये गारंटी है। और आपने जनस्थल पर आप ज़्यादा उन्नति नहीं कर पाओगे क्योंकि आपकी जीवन रेखा चंद्र पर्वत की ओर जा रही है। सेकंड, चंद्र पर्वत बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, पानी अच्छा लगता होगा, दूध से बनी वस्तुएं भाती है, विदेश से संबंध आता ही है। आप सोचिए जब इतना अच्छा चंद्र पर्वत में इतनी छोटी उम्र में, यानी ये मास्टर डिग्री कर रहे हैं प्लस इन्होंने डिग्री भी विदेश में ली हुई है, तो इतनी छोटी उम्र में इस चंद्र पर्वत के कारण इनका संबंध आया। अच्छे परचेसर होते हैं, वैल्यू फॉर ऐसे लोगों को अगर शादी ब्याह के प्रसंग में लेकर गए हो तो ऐसा अच्छा कपड़ा खरीद के देंगे कि चार लोग पूछेंगे कि ये कहाँ से लाए, यानी इतने अच्छे परचेसर होते ये लोग। ये लोग जब पैसा कमाते हैं तो इनके घर के फर्नीचर और ऑफिस के फर्नीचर भी देखने लायक होते। ये ये खासियतें होती है। रिफाइंड सोच होती है, पॉजिटिव सोच होती है, नए नए काम करने का शौक होता है। यहाँ पर एक स्क्वायर साइन भी है जो आपको सच्चाई पसंद इंसान बना रही है, आपको झूठ पसंद नहीं आता होगा। और ये सारी यात्रा रेखा है जो ऑलरेडी आप यात्रा कर ही रहे हो। एक लाइन ये छोटी सी है, ये एडिक्शन लाइन कह सकते हैं इसको। इसके कारण एक दो घंटा काम करने के बाद एक खालीपन का एहसास आपको होता होगा। बहुत बड़ी लाइन नहीं है पर थोड़ा सा खालीपन का एहसास होता होगा। उस खालीपन को भरने के लिए कोई कॉफ़ी पीता है, कोई चाय पीता है, कोई सिगरेट पीता है, कोई दवाई खाता है, कोई धर्म का सहारा लेता है। दुनिया भर के शौक, व्यसन है दुनिया में, कोई ना कोई व्यसन का सहारा जरूर लेता है।
एक बहुत अच्छी बुध रेखा है आपके हाथ में, तो या तो खुद का बहुत बड़ा साम्राज्य क्रिएट करोगे या बड़े साम्राज्य के कर्ता धर्ता बनोगे। और साथ में आपकी फेट लाइन इस तरह से टच होते हुए बहुत बड़ा money triangle बना रही है। आपके डैडी कमाए होंगे उससे कई गुना ज़्यादा आप पैसा कमाओगे। इतना अच्छा money triangle और इतनी अच्छी बुध रेखा और साथ में ग्रेटर ट्रायंगल भी बन रहा है, तो बुढ़ापे तक अच्छी खासी संपत्ति आप अपने जीवन में जमा कर लोगे। यहाँ पर देखें तो शुक्र पर्वत भी काफ़ी उन्नत है, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। फुटबॉल की गेंद की तरह उभार है, तो ऐसे लोग कपड़े अच्छे पहनते हैं। इनका जो प्रेजेंटेशन होता है वो काफ़ी सुंदर होता है, यानी आपके सामने ये आ जाएंगे तो एकदम सुंदर रूप से एक शरीर में एक अलग तरह की ऊर्जा भी इनमें पाई जाती है, कामुकता रहती है, पस, पसीना भी कई लोगों को खूब आता है, पर ये सबके साथ लागू नहीं होता। पैसा कमाने का शौक होता है, पैसा खर्च करने का भी शौक होता है, तो ये सारा एडवांटेज आपके हाथ में है। और ये जो आपको शरीर में एनर्जी दे रही है, ये जो साइन है, और हो सकता है आप जिस देश में रहो आपके जो संतान होंगे वो किसी और देश में जाकर पढ़ाई करेंगे और वहीं सेटल हो जाएंगे, और फिर बुढ़ापे में आपका आना जाना होगा। और ये शरीर में एनर्जी भी देती है और उसके कारण व्यक्ति ज़्यादा अर्न भी करता है। अब आपकी हृदय रेखा को देखें तो हृदय रेखा की ये ये शाखा, ये एक सर्टन एज तक आप थोड़े से आदर्शवादी बनोगे। ये एज होगी लगभग उम्र 36 तक आदर्शवादी रहोगे, सिस्टम से काम करने वाले होंगे। और ये एक लाइन आपको गुस्सा भी दिला रही है, थोड़ा सा गुस्से वाला स्वभाव भी होगा। और उसके बाद गुस्सा हमेशा रहेगा और शनि पर्वत से शुरू हो रही है, तो एक सर्टन एज के बाद लगभग आपकी एज आएगी 30 के आसपास से आप कंप्लीट कमर्शियल बन जाओगे। आँख खोलते ही पैसा सूझेगा आपको, प्लस कामुक भावना देगी ये लाइन, और कभी-कभी फिजिकल बनोगे, यानी हाथ पैर उठाने वाली वृत्ति। और एक दो लाइनें नीचे की तरफ जा रही है, ये सेवाभावी स्वभाव शो करती है। और हृदय रेखा यहाँ तक उत्तम है, यहाँ से जिम्मेदारियाँ बढ़ जाएगी आपके परिवार की। और ये पेज फेज होगा 50 से लेकर 63 का, और उसके बाद अप टू डबल ही है, तो 50 से आपके पास जिम्मेदारियां बढ़ जाएगी आपके जीवन में। उसके पहले आप काफ़ी मुक्त होके जीवन जी पाओगे। ये जो लाइन है ये माँ बाप की सेवा करने वालों के हाथ में होती है, और ये फ्लट लाइन है, व्यक्ति दुखी भी हो तो थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है।
माइंड लाइन आपकी पूरी जुपिटर से स्टार्ट हो रही है। बहुत ज़्यादा महत्वाकांक्षी व्यक्ति होता है, बहुत ज़्यादा, और इस जगह पर आकर ये लगभग ब्रेक हो रही है। ये पीरियड होगा आपके उम्र का लगभग 36 के आसपास। 36 के आसपास ऐसी कोई ना कोई घटना घटेगी जो आपको थोड़ा सा माइंड के रूप में दुखी करेगी। विचलित होंगे आप कि ऐसा क्या हुआ, और उसके बाद वापस आपकी माइंड लाइन सुंदर होकर नीचे चल रही है। इसके बाद आप धार्मिक बनोगे, घर में किसी एक व्यक्ति को ज़्यादा बोल बोल करोगे, सपने ज़्यादा आएंगे आपको और धार्मिकता बढ़ जाएगी। तो ये इस तरह की रेखा है आपके हाथ में। पर 36 के आसपास कोई ना कोई ऐसी घटना घटेगी थोड़े समय के लिए, एक आध महीने के लिए, जो आपको विचलित कर देगी मानसिक रूप से। अब आपकी जीवन रेखा पर, जीवन रेखा पर देखें तो ये आपकी शादी की उम्र, ये 29 के आसपास, यहाँ पर आपके जीवन में सहनाई बजेगी। उसके पहले 25 के आसपास आपको एक रुकावट आएगी, जो अभी आप 24 के हो तो आपको 25 में भी रुकावट को फेस करना है। उसके बाद 25 के बाद ये लगभग 22-23 के आसपास आपको रुकावट आई होगी और एक रुकावट आपके 21 के आसपास आई होगी। ये इतनी रुकावट है, और उसके पहले भी एक रुकावट और उसके पहले भी एक रुकावट। ये राहु रेखा है जो आपको डिस्टर्ब करती है, या तो आपको पढ़ाई के रूप में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम लाई होगी या आपके डैडी को प्रॉब्लम दी होगी। इन लाइनों ने कहीं ना कहीं आर्थिक नुकसान हमें भुगतना पड़ता है और नेगेटिव फीलिंग आती है। सेकंड, ये देखिए आपके बदलाव 2 और ये 3, ये सारे पॉजिटिव बदलाव आपके उम्र में चल रहे। इंडिया से आप यूरोप गए, यूरोप से आप और एक डेवलप कंट्री में आए, ये सारे पॉजिटिव बदलाव आपके 6 साल के अंदर हुए। और उसके बाद ये आपकी धन ये इस तरह से चल रही है। 29 के बाद एक छोटी सी राहु रेखा आपको 30 के आसपास काटेगी। यहाँ पर भी आपको कोई ना कोई तकलीफ का सामना करना पड़ेगा, हल्की सी। और जिस देशों में आप रह रहे हो वहाँ पर इस राहु रेखाओं का ज़्यादा असर नहीं होता। 30 के बाद 34 के आसपास एक छोटी सी है, एक 36 के आसपास है, ये 34 के आसपास है, एक 36 के आसपास है और इसी के आसपास एक ऑफशूट जा रहा है जो आपको बहुत ज़्यादा ग्रोथ देगा और यहाँ से आपका जीवन एकदम बदलना चालू होगा। 36 के बाद आपके जीवन में एक 40 के आसपास एक राहु रेखा काट रही है और एक 42 के आसपास काट रही है। ये लास्ट राहु रेखा है और यहाँ पर भी बहुत बड़ा ऑफशूट है और उसके बाद भी ऑफशूट, उसके बाद भी ऑफशूट, ये भी ऑफशूट, ये सारी ग्रोथ वाली लाइन है। तो आपके जीवन में 36 से बहुत ज़्यादा बदलाव आना चालू होगा, ट्रिमेंडस ग्रोथ मिलेगी आपको। और ये लाइन सीधी अच्छी खासी चलकर हमेशा पतले छरहरे बने रहोगे, एक व्यवस्थित शरीर रहेगा आपका जीवन भर, मोटापा आपको टच नहीं करेगा। कहीं पर अगर 2-4 किलो बढ़ गया इससे ज़्यादा कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। काफ़ी अच्छी जीवन रेखा है आपकी। और यहाँ पर भी एक बदलाव आएगा आपके जीवन में, वो भी पॉजिटिव होगा। और ये लगभग 36 के पहले यानी 35 के आसपास आपके जीवन में और एक कोई पॉजिटिव बदलाव आएगा। यानी हो सकता है देश बदलो, घर बदलो या शहर बदलो, जैसे यहाँ पर स्थिति हुई। और ये पॉजिटिव बदलाव होगा, ज़्यादा टेंस लेने की ज़रूरत नहीं है। और उसके बाद कोई राहु रेखा आपको काट ही नहीं रही है। अब आपकी फेट लाइन पर देखें तो मल्टीपल इनकम ऑलवेज शो हो रही है, ऑलवेज आपको मल्टीपल इनकम हमेशा जीवन में रहेगी। और यहाँ से ये सीधी चली, यहाँ पर थोड़ा सा डिस्टर्बेंस मुझे इस लाइन पर लग रहा है, ये लगभग आपके जीवन में आएगा डिस्टर्बेंस। उम्र इस फेट लाइन पर 43 से 44 से लेके 46 तक, ये दो साल आपके खराब जाएंगे। और बाकी की बहुत सारी फेट लाइन है और आपको कहीं ना कहीं कट होगा, कोई ना कोई आर्थिक नुकसान भी जाते रहेगा। ऐसा नहीं कि सारा कुछ आपके पास बचेगा, तो कहीं ना कहीं आर्थिक नुकसान का भी सामना करना पड़ेगा। पर इतनी जगह से आपके पास इनकम होगी कि आपको महसूस नहीं होगा। और ये लाइन सीधी चलकर आगे जा रही है और कहीं पर इन्वेस्टमेंट की लाइन है, कहीं पर नुकसान की लाइन है, पर क्रॉस में नहीं काट रही, क्रॉस में खाली इधर काट रही है 40 के आसपास। बाकी की बहुत ज़्यादा सीधी काट रही है तो ये खर्च दिखाती है, बहुत ज़्यादा बड़ा नुकसान नहीं शो करती। अगर फेट लाइन को सीधी लाइन काटती है तो ज़्यादा नुकसान नहीं होता। जब ये लाइन काटेगी आपको 40 के आसपास नुकसान जाएगा। और नीचे की तरफ देखें तो एक उम्र लगभग ये आपको खर्च आया आएगा 25 के आसपास, फिर एक 34 के आसपास। बाकी ये छोटे मोटे खर्च चलते रहेंगे, इससे कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता। एक 34 के आसपास, 35 के आसपास, एक 36 के आसपास, एक चालीस के आसपास। इतने आपको ये चालीस वाला थोड़ा बड़ा रहेगा, पर बाकी जगह से इनकम होती रहेगी तो आपको महसूस भी नहीं होगा। पर फिर भी मैं कहता हूँ इन्वेस्टमेंट और कहीं ना कहीं खर्च आपके हाथ में लिखा हुआ ही है, पर फिर भी अगर ओवरऑल काउंट करें तो आप अच्छी खासी वेल्थ अपने जीवन में जमा कर लोगे। कला प्रेमी व्यक्ति बनता है, बहुत सारे ऑफशूट, बहुत सारे आपके शुक्र वलय है, साथ में स्टार भी है, तो ये बेनिफिट तो आपको पैसे के मामले में तो मिलने ही वाली है, जो आपके डैडी को भी मिली है। ये दो साल थोड़े से तकलीफ में जाएंगे, पर दूसरी लाइनें अच्छी है, तो कहीं ना कहीं से ग्रोथ आती रहेगी आपको। और ये जो लाइनें कट कर रही है, ये कहीं पर इन्वेस्टमेंट की लाइन है और कहीं पर खर्च की लाइन है। अगर चार लाइनें कट कर रही है तो तीन इन्वेस्टमेंट वाली और एक खर्च वाली है। और ऐसे अप टू बुढ़ापे तक भी बहुत सारी इनकम है, यानी बहुत ज़्यादा बिजनेस माइंडेड आप बनने वाले हो, कई जगह से पैसा आपके जीवन में आता रहेगा। तो जरा भी तकलीफ वाला हाथ नहीं है, उत्तम हाथ है, उत्तम जीवन जियोगे, काफ़ी सुखी जीवन जियोगे, पर बहुत ज़्यादा एफर्ट करोगे पैसा कमाने में, कई जगह से इनकम ग्रोथ मिलती रहेगी। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।